मन्सो जिले के गरोट नगर में श्री साई विध्या निकेतन स्कूल में बच्चों के अभिभावकों को याद आया अपना बच्पन मन्सो जिले के गरोट नगर में श्रिशाई विधा निकेतन स्कूल में बच्चों के अभिभावकों के लिए कई प्रकार के गम्स जैसे जेन्स पेरेंज के लिए जिसमें अधिक संक्या में सभी महिला पूरुष अभिभावकों ने भाग लिया इस कारेक्रम में सभी अभिभावकों में काफी उत्सा देखने को मिला वहीं प्रतियुगिताओं में जीतने वाले अभिभावक प्रति भागियों को फर्स सेकंड आने पर शिल्ड देकर सम्मानित किया गया इस कारेक्रम का मुख्य उत्येश बच्चों तथा युवाओं में खेल के प्रति आकर्शन तथा उत्सा उत्पन करना था आज की युग में बच्चे केवल मोबाइल में ही लगे रहते हैं जिससे उनके द्वारा मेदान में खेले जाने वेले खेल मोबाइल में ही सिमट कर रह जाते हैं और बच्चों का मालसिक तथा शारीरिक विकास नहीं हो पाता है इसलिए आज श्रीसाई विध्या निकेतन इस्कूल के प्रिंसिपल द्वारा इस्कूल में अभिभावकों को बुला कर उन्हें खेल के प्रती उत्साइब किया गया गरोट से समवा दाता जीवन साकला की रिपोर्ट आज जो इस्कूल में सभी पेरेंट्स को पुलाया गया था चात्रों के तो क्या कारेक्रम किया गया आयुजित नहीं आपर आज साइन निकेतेन स्कूल में सभी अभिभावको बुलाया गया था उसमें उनके लिए जंस हैं रखे गए थे और फिर उसके बाद साइकिल रखी गई थी. चैरस में दोनों ही प्रकारति जैन्स और लेडिस पेरिंस ने अपने हमें भाग लिया और उसमें रथम और देती स्थाम बनाया. उसके बाद तरकाली भाषन पत्योगिता हुई. तरकाली भाषन पत्योगिता में भी दोनों पैरिंस ने अपना पत्योगिता में भाग लिया और उसमें भी नोंने अपना प्रथम एम धिती स्थन प्राप्ति किया और उसका पुरुस्कार वित्रण श्री हमारी जो अध्यक्षा है श्रीमती अर्चना गुप्टे में उनके द्वारा उन्हें पुरुस्क्रत किया गया न्यूस प्लस 24 के लिए गरोट शेत्र में विज्यापन एवं खबरों के लिए संपर्क करे जीवन साकला संपर्क सुत्र 98 26 34 08 07